प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बनासकांठा जिले के दियोदर में आज 600 करोड़ रुपए से अधिक की लागत से बनाए गए एक नए डेयरी कॉम्प्लेक्स और आलू प्रोसेसिंग प्लांट देश को समर्पित किया। डेयरी कॉम्प्लेक्स एक ग्रीन जोन प्रोजेक्ट है। यहां से दूध और आलू के कई प्रोडक्ट्स बनाए जाएंगे, जिन्हें विदेश में निर्यात भी किया जाएगा। ये प्लांट स्थानीय किसानों और आसपास के गांवों को आर्थिक रूप से मजबूती देंगे। डेयरी से किसानों को उनकी मेहनत का सही मूल्य मिल रहा है। प्लांट के उद्घाटन कार्यक्रम में लाखों की संख्या में बनासकांठा जिले की महिलाएं भी पहुंची। महिलाओं को हिंदी में संबोधित करते हुए मोदी ने कहा, बाबा बने हैं तो हिंदी बोलना ही पड़ेगा। वहीं बनास डेयरी के बारे में उन्होंने आगे कहा कि बनास डेयरी आज यहां के किसानों और पशुपालकों को उनकी मेहनत का सही मूल्य दे रही है। किसानों की आय बढ़ाने के लिए डेयरी प्रशंसनीय काम कर रही है। इससे जिले के बहनों माताओं की भी किस्मत बदल रही है। बच्चों की तरह पशुओं की देखभाल करती हैं बनासकांठा की महिलाएं। महिलाओं की तरफ से करते हुए पीएम ने कहा कि बनासकांठा की पशुपालक माताओं बहनों को नमन, जो आज अपने बच्चों की तरह पशुओं की देखभाल करती हैं। यहाँ तक कि वे उनकी देखभाल के चलते दूर हो रहे शादी प्रसंगों तक में नहीं जाती हैं। यहाँ की महिलाओं और किसानों की मेहनत ही है। जिले में कम बारिश के बावजूद यहाँ खेती भी अच्छी होती है और पालतू पशुओं की संख्या भी अधिक है। इसी के चलते आज जिले में एक डेयरी प्लांट होने के बावजूद दूसरा प्लांट तैयार करना पड़ा है।